बेटर एक्सपीरियंस के लिए हेडफोन या लीड ज़रूर लगाएँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे मुझे मोटिवेशन मिले, जिससे मैं नेक्स्ट एपिसोड जल्दी बना पाऊँ। तो फिर एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। मैजिक नाइट सॉलिड को हील कर रहे होते हैं, सॉलिड बेहोश होता है, फिर भी वो सिर्फ़ नामुमकिन नामुमकिन, ये कैसे हो सकता है, ये बोल रहा होता है। सैंडलर बोलता है, उसने मेरे इतने बड़े अटैक को इतनी आसानी से खत्म कर दिया, उसने अपना स्पिरिट मैजिक भी यूज़ नहीं किया और बिल्कुल भी सीरियस भी नहीं हुआ। यूनो आस्था के पास आता है, आस्था बोलता है, तुमने कमाल कर दिया। चार भी यूनो के लिए आइसक्रीम लेके आती है और बोलती है, तुम कितने कूल दिख रहे थे। ये लो, लड़ाई के बाद कुछ खा लो, अपनी एनर्जी को वापस लाना ज़रूरी है। यूनो बोलता है, थैंक्स, मैं से ज़रूर खाऊँगा। यूनो बोलता है, ये आइसक्रीम बहुत ज़्यादा अच्छी है। ये सुन के चारवी की आत्मा उससे बाहर निकल जाती है। रिंगार्ड नोएले से बोलता है, तुमने बहुत अच्छा काम किया। नोएले याद करने लगती है कि इसने कितना मोटिवेट किया था मुझे, जिस कारण मैं उसे हरा पाई। नोएले रिंगार्ड से शुक्रिया कहती है उस सभी चीज़ों के लिए। रिंगार्ड नोएले के सिर पे हाथ रख के बोलता है, तुमने बहुत अच्छा काम किया। ये देख के नोएले को गुस्सा आ जाता है और बोलती है कि मैं एक राजकुमारी हूँ। विजार्ड किंग बोलते हैं, सभी मैच बहुत ज़्यादा अच्छे गए, तो चलो अब सेकंड राउंड स्टार्ट करते हैं। उससे पहले स्टेज बनने का इंतज़ार करते हैं। मैजिक नाइट अपने जादू से बहुत सारी चीज़ों को बदल देते हैं। सेकंड स्टेज के लिए ग्राउंड तैयार हो जाता है। पहला मैच है आस्था का, उसकी विरोधी टीम है मैग्ना की। मिमोसा का भाई बोलता है कि स्टेज चाहे बदल गई हो, मेरी खूबसूरती अभी तक वैसे की वैसी है। उसके बाद आस्था से बोलता है, तुम लोग कमज़ोर हो, बहुत ज़्यादा बदसूरत हो, मैं ध्यान रखूँगा कि तुम्हारा नाम और निशान मिट जाए। आस्था बोलता है, तुम इतनी आसानी से मुझसे पीछा नहीं छुड़ा सकते हो। अचानक से मिमोसा आस्था के सामने आ जाती है और बोलती है कि तैयार तो तुम्हें होना चाहिए भैया। मैग्ना आस्था से बोलता है, अपना पूरा ज़ोर लगा देना। आस्था बोलता है, तुम जोश में लग रहे हो, अपना बेस्ट देना। लुगनर बोलता है, लगता है अब हमारा मुकाबला राज परिवार से है। उसके बाद लुगनर पहले की तरह हँसते हुए बोलता है, चलो अपना टीम वर्क दिखाते हैं। आस्था बोलता है, तुम थोड़े परेशान लग रहे हो, जब से ग्राउंड को बदला है, मुझे पता है तुमने और भी बहुत सारे ट्रैप लगाए हैं। लुगनर अपने मन में बोलता है, ये चूहा बिल्कुल सही बोल रहा है क्योंकि ये की पड़ सकता है। लुगनर स्माइल करते हुए बोलता है, हाँ तुम बिल्कुल सही हो, कल रात को मैंने यहाँ पे ट्रैप लगाए थे, मैंने सुना था कि कल का एग्ज़ाम भी यहीं पर होगा, लेकिन रॉयल नाइट के एग्ज़ाम सिलेक्शन की जगह तो बहुत ज़्यादा टॉप सीक्रेट थी। ये सब सुन के आस्था को गुस्सा आ जाता है, वो बोलता है, तुम कौन हो, तुम चीटिंग कर रहे हो। लुगनर बोलता है, तुम ऐसा क्यों सोच रहे हो गधे, जानकारी इकट्ठी करना एक काबिलियत मानी जाती है, और क्या एक दिन पहले जाल लगाना कोई रूल के खिलाफ है। अचानक से आस्था का सिर गोल गोल घुमाते हुए बोलता है, वेल उन्होंने भी मुझे मना नहीं किया। आस्था बोलता है, तो एक टीम होने की वजह से हमें बताओ कि ट्रैप कहाँ पे लगे हैं, कम से कम हम तुम्हारी मदद तो कर पाएँगे। लुगनर बोलता है, अगर मैंने तुम्हें बताया तो शायद हमारे दुश्मनों को इसका पता चल जाएगा, मैं इसे अपनी तरीके से करना पसंद करूँगा। आस्था गुस्से में बोलता है, तो ठीक है, मैं भी चीजों को अपनी तरीके से हैंडल करूँगा। लुगनर बोलता है, उम्मीद है कि तुम अपने छोटे से दिमाग से कुछ सोच पाओगे। आस्था बोलता है, मेरा दिमाग इतना बड़ा है कि मेरे सिर में बड़ी मुश्किल से फिट हो पाता है। तभी मिमोसा बीच में बोलती है कि हाँ आस्था की सिर्फ़ एक ही चीज़ छोटी है, वो है उसकी हाइट। उसके बाद मैच स्टार्ट हो जाता है। मिमोसा का भाई बोलता है कि मिमोसा बहुत ज़्यादा बेकार हो गई है, मैं तुम्हें उन गंदे लोगों से आज़ाद करूँगा, उससे पहले कि तुम मुझसे लड़ो। लुगनर अपना हाथ ऊपर करता है और एक स्पेल पढ़ता है, magic cherry blossom storm of plate plus my beauty illusion. हर जगह पे चेरी ब्लॉसम, उसके बहुत सारे क्लोन्स होते हैं। उसके बाद वो हँसते हुए बोलता है, अपने गंदे स्पेल से मेरे खूबसूरत स्पेल को तोड़ के दिखाओ। मिमोसा बोलती है कि मैंने बड़ी बड़ी बातें तो कर दी, मगर अब मैं इसे रोकूँगी कैसे? लुगनर बोलता है, हमें उसको अपने ट्रैप में फंसने का इंतज़ार करना चाहिए। आस्था बोलता है, कितना कमाल का मैजिक है, मुझे कुछ भी नहीं दिख रहा है। उसके बाद वो अपनी तलवार निकाल के बोलता है कि मुझे अब ये करना ही होगा। आस्था अपनी तलवार को दोनों हाथों में पकड़ लेता है और अपनी की को महसूस करते हुए बोलता है, अब मेरी बारी। विजार्ड किंग अपने मन में सोचने लगते हैं, ये पावर ज़रूर कुछ होने वाला है। आस्था पूरा कॉन्सेंट्रेट करने लगता है और बोलता है कि मुझे और गहराई तक जाना पड़ेगा और ज़्यादा। आस्था की बॉडी में से रेड कलर का ऑरा निकल रहा होता है। उसके बाद आस्था अपने डीमन ताकतों को जगा लेता है। मिमोसा चौंक जाती है और बोलती है, ये कैसी ताकत है, ये कोई मैजिक नहीं है, ये इतना ज़्यादा ताकतवर और डरावना भी। आस्था पूरी तरीके से डीमन में बदल जाता है और अपनी आँख खोल के बोलता है, तो ठीक है, अब ये मेरी बारी है। आस्था मिमोसा और लुगनर के बगल से इतनी स्पीड में निकलते हैं कि वो देख के चौंक जाते हैं। लुगनर बोलता है कि चेरी ब्लॉसम को भूल जाओ, मेरे ट्रैप हर जगह पे चेरी ब्लॉसम होता है, कुछ भी दिख नहीं रहा होता है। अचानक से एक ब्लैक कलर की लाइट आती है जो स्नेक की तरह चल रही होती है। आस्था पूरी तरीके से चेरी ब्लॉसम को काट देता है और बहुत सारे ट्रैप्स को भी। मिमोसा का भाई बोलता है, ये नामुमकिन है, ये काली सी चीज़ क्या थी। आस्था एक जगह पे रुक जाता है और उसका डीमन ऑरा पूरी तरीके से गायब होने लगता है। मैग्ना बोलता है, इसने तो पूरी तरीके से उसके मैजिक का सफाया कर दिया। लुगनर चिल्लाते हुए बोलता है, बेवकूफ़, तुमने ये क्या किया। आस्था बोलता है, मैं इसे पहली बार इस्तेमाल कर रहा हूँ, चलो इसे मिलके हराएं। लुगनर गुस्से में कहता है, चूहे कहीं के। सभी लोग आस्था के बारे में बात करने लगते हैं कि ये किस तरीके की ताकत है। यूनो बोलता है कि आस्था पहले से ज्यादा ताकतवर हो गया, इसलिए मुझे भी ताकतवर होना पड़ेगा। लुगनर आस्था की तरफ चलते हुए आता है और बोलता है कि चूहे कहीं के, तूने मेरे सारे लगाए हुए ट्रैप को हटा दिया। आस्था बोलता है, हाँ ये थोड़ा मुश्किल हो सकता है, मगर हमारे लिए कोई नई स्ट्रेटेजी ढूंढो जो हम तीनों को जिता दे। तुम चालबाज और चालाक हो, तुम कुछ ना कुछ सोच ही लोगे। और हाँ, एक अच्छी सी बिना चीटिंग वाली स्ट्रेटेजी सोचना। लुगनर बोलता है, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, मैं कुछ भी नहीं सोचूँगा, जाओ अपनी उसी पावर से उसे हरा दो। आस्था बोलता है, ये तो बहुत बुरा हुआ, मैं एक बार इसका इस्तेमाल कर लूँ तो कुछ टाइम तक इसका इस्तेमाल नहीं कर पाऊँगा। लुगनर बोलता है, तो इसमें इतनी खुश होने वाली कौन सी बात है। आस्था बोलता है, मैं एक टीम बन के काम करना चाहता हूँ, मुझे फर्क नहीं पड़ता कि कल तुमने चाल लगाए थे, बस तुम भी मूसा हो, मुझे भी उसमें शामिल करो। हम रॉयल नाइट्स में भर्ती होने के लिए लड़ रहे हैं, जिससे हम eyes of the midnight sun वालों को हरा दें। हम ही अकेले नहीं कर सकते हैं, ना मैं ना कोई और अकेले इसे कर पाएगा, हम सब मिलके इसे हरा पाएंगे। अचानक से लुगनर फ्लैशबैक में चले जाता है। एक इंसान उससे बोलता है, जोरो मैजिक नाइट कमाल के होते हैं, लेकिन भले वो कितने भी ज्यादा कमाल के हों, एक मैजिक नाइट कभी अकेले नहीं लड़ सकता है। वो अपने साथियों पे भरोसा करते हैं और साथ में दुश्मनों का सामना करते हैं। अब प्रेजेंट में आस्था बोलता है, वैसे भी हमारा मुकाबला राज परिवार से है और वो कार्लोक पिकॉक का वाइस कैप्टन है, हमें उसे अपनी पूरी ताकत से हराना होगा। लुगनर आस्था की उंगली पकड़ लेता है, ये देख के आस्था डर जाता है। उसके बाद लुगनर बोलता है, मुझे किसी भी राज परिवार से कोई मतलब नहीं है, लेकिन मुझे अपनी मंजिल के खातिर कोई रास्ता नहीं दिख रहा है, इसलिए मैं तेरा इस्तेमाल करूंगा चूहे।
आस्था बोलता है, जब तक हम साथ लड़ेंगे मुझे सब कुछ मंजूर है। लूनर बोलता है, जैसे कि तुम्हें पता है मेरे मैजिक की खासियत है जाल बिछाना, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि मैं पिछली बार की तरह बड़े जाल लगा पाऊंगा। बड़े जाल लगाने में समय और माना बहुत ज्यादा जाता है, ताकतवर अटैक के लिए ज्यादा माना लगता है। कल पूरी रात मैंने इस पे मेहनत करी थी। आस्था मिमोसा चौंक जाते हैं, बोलते हैं, क्या पूरी रात तुमने इस पे मेहनत करी थी? लुगनर बोलता है, तुमने उसे ऐसे उड़ा दिया जैसे कि वो कुछ था ही नहीं। आस्था बोलता है, मुझे माफ कर दो, मुझे पता नहीं था कि तुमने उसमें अपना सारा माना लगा दिया है। लुगनर बोलता है, मेरे पास ज्यादा माना नहीं है, मगर मैं सिर्फ तीन छोटे से ट्रैप लगाता हूँ। पहला जिसमें भी सर्कल में कोई पैर रखेगा वो पकड़ा जाएगा, दूसरा जिसमें एक गड्ढा हो जाता है और तीसरा जिसमें तुम फंसे थे। और ये तीनों ट्रैप सिर्फ एक ही बार यूज हो सकते हैं। और हाँ, मेरे पास इतना माना नहीं है कि मैं उसे ज्यादा ताकतवर बना पाऊँ, तो अब हम क्या करें? मिमोसा का भाई बोलता है, उसने इतनी आसानी से मेरे स्पेल को कैसे खत्म कर दिया? मैग्ना बोलता है, तुम हमेशा बोलते हो कि गरीब और किसानों को कुछ भी नहीं समझना चाहिए। मिमोसा का भाई चौंक जाता है और बोलता है, क्या तुम भी एक किसान हो? मैग्ना बोलता है, क्या तुम्हें इससे कोई परेशानी है मिस्टर राजकुमार? मिमोसा का भाई बोलता है, मैं अलग हो जाऊंगा, मैं एक किसान के साथ मिलकर नहीं लड़ सकता हूँ। उसके बाद मिमोसा का भाई एक चेरी ब्लॉसम का बहुत अजीब सी चीज बना लेता है, जिसपे बैठ के वो हवा में उड़ते हुए बोलता है कि मैं अलग जा रहा हूँ, मैं उसे अकेले संभाल सकता हूँ, अकेले ही मैं उसे हरा दूंगा, तुम दोनों क्रिस्टल की रक्षा करो। लुगना उनकी तरफ बढ़ते हुए बोलता है कि किसानों के पास बहुत कम मैजिक होता है, इसलिए मैं उनके साथ नहीं लड़ सकता हूँ, वो हमारे जैसे राज परिवार के साथ मिलकर नहीं लड़ सकते हैं। अच्छा तो मिमोसा हमारे क्रिस्टल की तरफ बढ़ रही है और लूगनर का माना मुझे नीचे महसूस हो रहा है। वो गरीब किसान एक कचरा होने की वजह से मैं उसका मैजिक महसूस नहीं कर पा रहा हूँ। अचानक से मिमोसा के भाई को आस्था एक गुफा के अंदर दिखता है और उसके ऊपर एक अटैक कर देता है। आस्था अपनी तलवार से उसको मैजिक के काटने की कोशिश करता है, कुछ पत्तियां कट जाती है और दूसरी तरफ से आस्था को पूरी तरीके से घेर लेती है। उसकी पत्तियां इतनी ज्यादा नुकीली होती है कि आस्था के खून निकलने लग जाता है। आस्था तलवार को गोल गोल करता है जिससे वो कट जाता है और अंदर की तरफ भागने लग जाता है। आस्था वापस उसी गुफा के अंदर चला जाता है, बोलता है कि मुझे मार के दिखाओ। मिमोसा का भाई महसूस करने लगता है, बोलता है ये मैजिक कम है मगर इसका मैजिक मेरे को महसूस हो रहा है, क्या उसे लगता है कि मैं उस जाल में फंस जाऊंगा? मिमोसा का भाई तीन क्लोन बनाता है और उससे आस्था के ऊपर अटैक करता है, तीनों क्लोन उस जाल में फंस जाते हैं। उसके बाद मिमोसा का भाई बोलता है, तुम्हें क्या लगा मैं इस बकवास से जाल में फंस जाऊंगा और तुम एक ऐसी जगह पे आ गए जहाँ पे अपनी तलवार को तुम ठीक से भी नहीं घुमा पाओगे और अब तुम अब कहीं पे भाग भी नहीं सकते। ये बोल के वो आस्था की तरफ बढ़ता और एक अटैक करता है। अचानक से वो एक गड्ढे के अंदर गिर जाता है और उसका स्पेल भी बेकार हो जाता है। मिमोसा का भाई सोचने लगता है कि मैंने सारे जाल तो बेकार कर दिए थे। अभी वहाँ पे लुगनर आता है और बोलता है कि तुम गधे अपने मैजिक पे ही निर्भर थे, तुम ऐसे बड़े जाल को ढूंढ रहे थे इसलिए तुम एक छोटे से जाल में फंस गए। मिमोसा का भाई बोलता है, क्या इन्होंने ये गड्ढा खुद खोदा है? ये बहुत बेकार है, मुझे यहाँ से जल्दी निकलना होगा। तभी एक आवाज आती है, मुझे मिमोसा के भाई से बातें करने में बहुत बुरा लग रहा है। जैसे ही वो ऊपर देखता है आस्था उसके ऊपर कूद जाता है। आस्था बोलता है, तुम्हें थोड़ी देर के लिए बेहोश रहना होगा। मिमोसा का भाई आस्था के ऊपर अटैक करता है, मगर आस्था अपनी तलवारों को आगे कर लेता है जिससे वो उसका मैजिक कट जाता है और उसके ऊपर गिर जाता है। आस्था लुगनर से बोलता है, ये हुई ना टीम वर्क वाली बात। लुगनर बोलता है, मैंने तेरा इस्तेमाल किया बेवकूफ। फिर भी आस्था उसकी तरफ देख के स्माइल करता है। तो गाइस ये एपिसोड यहीं खत्म होता है। I hope आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। जब तक के लिए फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ। आरा आरा सायोनारा।